न्यूज क्लिक की स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। इस लिंक पर क्लिक कीजिए, ज्वाइन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारी मेंबरशिप को ग्रहण कीजिए। आपके सामने तीन विकल्प हैं। नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज चक्र में और एक बार फिर मैं अपने दर्शकों का तहे दिल शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि आप लोग इसी तरह से न्यूज क्लिक के हाथ मजबूत करते रहें। और न्यूज चक्र में आज जो विषय मैं आपके सामने लेकर आया हूं वो आपके स्क्रीन पर है दोस्तों। प्रधानमंत्री NarendraModi 30 मई को एक बार फिर देश की जनता के साथ मन की बात करने जा रहे हैं और इस मन की बात में उन्होंने क्या किया है और क्या कहा है मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। इस महीने एक बार फिर मन की बात की वापसी हो रही है और इस बार हम सकारात्मकता की ताकत का जश्न मना रहे हैं। 130 करोड़ की जनता की ताकत का जश्न मना रहे हैं। क्या आपके पास कोई ऐसी कहानी है जो हमें प्रेरणा दे सके, जो हमें इंस्पायर कर सके? मैं समझना चाहता हूं, जब प्रधानमंत्री NarendraModi ये कहते हैं कि हम सकारात्मकता का जश्न मनाना चाहते हैं, तो मैं चाहता हूं कि आप दो शब्दों पर गौर कीजिए। सकारात्मकता यानी पॉजिटिविटी और जश्न यानी कि सेलिब्रेट करना। मैं समझना चाहता हूं अपने हुक्मरानों से, आज के माहौल में ऐसा क्या है जश्न मनाने लायक और ऐसा क्या है जिसके जरिए हमारे अंदर सकारात्मकता की ऊर्जा बहे। क्या सकारात्मक होने से तमाम जो नाकामियां हैं उस पर पर्दा डल जाएगा? क्या सकारात्मक होने से ऑक्सीजन की कमी, बेड्स की कमी, दवाइयों की कमी, सरकारी नाकामी, ये सब खत्म हो जाएगी? मैं आपसे पूछना चाहता हूं प्रधानमंत्री, मैं सकारात्मक कैसे हो सकता हूं? कल ही पापा ने मुझे खबर दी कि सलीम रोमानी अंकल, जिनकी गोद में मैं खेला हूं, उनकी मौत हो गई। मैं कैसे सकारात्मक हूं बताइए? सलीम रोमानी अंकल, सेवक अंकल और सूर्यवंशी अंकल के बाद मेरे तीसरे अंकल हैं जिनकी मौत हो गई पिछले एक महीने में। तीनों की गोद में मैं खेला था। मेरा अपना ममेरा भाई 27 साल का विनय शर्मा इस वक्त जिंदगी और मौत के बीच झूल रहा है। पिछले छह दिनों से उसको होश नहीं आया, उसके लंग्स में जबरदस्त इंफेक्शन है। मैं आपसे जानना चाहता हूं, मेरी मौसी कहां से सकारात्मकता लाए, बताइए ना मोदी जी। आप कह रहे हैं सकारात्मकता का जश्न मनाया जाए, कैसे जश्न मना सकते हैं तमाम लोग? मैं तो ये नहीं भूला हूं ना कि मां गंगा के सामने खड़े होकर किसी ने बहुत बड़ा दावा किया था कि ना मुझे किसी ने बुलाया है, ना मैं यहां आया हूं, मुझे तो मां गंगा ने बुलाया है। और मां गंगा के सामने क्या हो रहा है अब मैं आपको बताता हूं। आपके स्क्रीन्स पर यह है Buxar का नजारा दोस्तों। यह क्या कहता है दोस्तों?
Buxar में कम से कम 40 शव जो हैं गंगा के तट पर आकर बह रहे हैं। यह तस्वीर देखिए, एनडीटीवी ने इसे ब्लर कर दिया है। इस तस्वीर में दिखाई दे रहा है कि किस तरह से लाशें छितरी पड़ी हैं Buxar पे और यह गंगा के तट पर है। मैं समझना चाहता हूं यहां पर इस तस्वीर को देखकर, इस नजारे को देखकर, इस वीभत्स नजारे को देखकर हम कहां से सकारात्मकता लाएं, हम कैसे इसमें जश्न मनाएं, मुझे बताइए ना, क्योंकि किसी की जवाबदेही तय नहीं की गई है। आगे मैं आपको बताऊंगा कि बिहार के अंदर और क्या हो रहा है और कोई जवाबदेही नहीं है। मैं आपको एक और तस्वीर दिखाना चाहता हूं, भारत समाचार की एक खबर है आपकी स्क्रीन पर, पढ़ के सुनाना चाहूंगा। नदी में बहकर आए शवों का लगा अंबार, गहमर के कई गंगा घाटों पर इकट्ठा हुए शव, जल प्रवाह किए हुए बताए जा रहे हैं शव। गंगा घाट पर शवों की बदबू से लोग परेशान। डीएम ने अधिकारियों की टीम मौके पर भेजी। यह है गंगा घाट पर शवों की बदबू से परेशान लोग। गांव में त्राहिमाम मचा हुआ है, हाहाकार मचा हुआ है। हम कहां से सकारात्मकता लाएं प्रधानमंत्री? और आपको कौन सी इंस्पायरिंग स्टोरी चाहिए जिससे मैं अपना दिमाग इन खबरों से हटा सकूं, आप मुझे बताइए। मैं नहीं भूला हूं, हमीरपुर की नदी में, हमीरपुर के पास नदी में लाशें बह रही थीं। मैं नहीं भूला हूं कि किस तरह से गंगा की तट पर, यमुना की तट पर बड़ी तादाद में लाशों को जलाया जा रहा था। यह हालत है हमारे गांव की, और हमसे कहा जाता है सकारात्मकता बनाए रखिए। मैं आपको सुनाना चाहता हूं YogiAdityanath क्या कह रहे हैं दोस्तों, गौर कीजिए उनकी बात पर। वो कह रहे हैं कि हालात बेहतर हो रहे हैं। क्या कह रहे हैं पहले आप ये सुनिए, उसके बाद मैं इसकी चर्चा करता हूं।
स्थिति वर्तमान में नियंत्रण में है। पिछले 10 दिनों के अंदर UttarPradesh के अंदर कोरोना के एक्टिव केस पिचासी हजार कम हुए हैं।
योगी जी, मैं आपको पत्रकार कंवरदीप सिंह, जिनका नाता टाइम्स ऑफ इंडिया से है, उन्होंने यह वीडियो अपने ट्विटर टाइमलाइन पर पेश किया है। झांसी का यह वीडियो है, पूरे स्क्रीन पर देखिए दोस्तों। इस वीडियो में देखिए, पीछे एक बेटा अपने बाप को बचाने की कोशिश कर रहा है, उसकी छाती रगड़ रहा है और दूसरी तरफ उसके बाकी रिश्तेदार चिल्ला रहे हैं। उनका आरोप क्या है, उसमें वो लगातार कह रहे हैं कि स्वास्थ्य कर्मियों की लापरवाही की वजह से हमें इस नजारे को देखना पड़ रहा है। इस वक्त कोई डॉक्टर मौजूद नहीं है, कोई सपोर्ट स्टाफ मौजूद नहीं है।
बेबसी देखिए, बेबसी देखिए। एक तरफ उनमें आक्रोश है, दूसरी तरफ वो बेटा अपने बाप को बचाने का प्रयास कर रहा है। ये झांसी में हो रहा है, किसी गांव कस्बे कूचे में नहीं हो रहा है। ये झांसी का वीडियो है। मुझे बताइए ना, इस वीडियो को देखकर यह परिवार सकारात्मकता लाएगा? अगर प्रधानमंत्री इनसे कहेंगे कि मुझे कोई इंस्पायरिंग स्टोरी बताइए, तो क्या इनके लिए यह नजारा एक इंस्पायरिंग स्टोरी है? आपकी स्क्रीन पर यह है Santosh Gangwar, जो कि भारतीय जनता पार्टी के मंत्री हैं। उन्होंने बाकायदा एक लेटर लिखा YogiAdityanath को, और इस लेटर में उन्होंने कहा कि बरेली में ऑक्सीजन मौजूद नहीं है, वहां व्यवस्था काम नहीं कर रही है, सब कुछ चरमरा गया है। मैं आपसे समझना चाहता हूं, आपके अपने मंत्री आपको खत लिख रहे हैं, UttarPradesh के बरेली के अंदर क्या हालात हैं। आप मुझे बताइए ना, इसमें कहां से कोई सकारात्मकता की ऊर्जा लाए? अब आपको मैं गोरखपुर की तस्वीर दिखाना चाहता हूं दोस्तों। यह है गोरखपुर की तस्वीर। इस तस्वीर में देखिए, बीमार को अस्पताल में ले जाने के लिए ट्रॉली नहीं है, स्ट्रेचर नहीं है, वो कंधे पर लादकर उन्हें ले जा रहे हैं। पत्रकार ब्रजेश ने अपने ट्विटर टाइमलाइन पर इसे डाला है। इस नजारे, इस, इस तस्वीर, इस वीडियो का क्या जवाब है वहां के हुक्मरानों का, जो कह रहे हैं कि सब कुछ सामान्य है। कल ही मैंने अपने कार्यक्रम में कहा था कि भारतीय जनता पार्टी के एक विधायक रामगोपाल लोधी अपनी बीमार पत्नी के साथ अस्पताल दर अस्पताल भटक रहे थे, मगर अस्पताल के अधिकारी उनको हड़का के भगा रहे थे। यह हालत आपके अपने विधायकों की है। इतने बेबस आपके अपने विधायक हैं, मुझे बताइए ना। बनारस में जिस छन्नूलाल मिश्र ने प्रधानमंत्री के नाम का प्रस्ताव किया था बनारस में चुनावों के लिए, लोकसभा चुनावों के लिए, उनकी अपनी बेटी, उनकी अपनी पत्नी को लेकर वहां पर क्या हालात थे हम सब जानते हैं। और हमसे कहा जा रहा है कि हम सकारात्मक बने, हम एक इंस्पायरिंग स्टोरी बताएं। मैं आपको बताता हूं आपके अपने बिहार में क्या हो रहा है और कोई जवाबदेही नहीं है दोस्तों। मैं आपको बता चुका हूं Buxar में क्या हुआ। अब मैं आपको सुनाना चाहता हूं दोस्तों कि डीएम क्या कह रहे हैं। डीएम ये बता रहे हैं कि ये लाशें जो आ रही हैं Buxar में, ये दरअसल UttarPradesh से आ रही हैं। सुनिए ये क्या कह रहे हैं, इनकी ये बाइट सुनिए, ये अपने आप में बहुत कुछ कहती है।
Buxar जिला में जो है हम लोग को जो है आज जो है वो करीब तीस पैंतीस जो बॉडी की महादेवा घाट पे जो है वहाँ पे ऊपर आने की सूचना प्राप्त हुई है थी। उसके बाद हम लोगों ने जो है एसडीओ के स्तर से जो है उसकी हम लोग छानबीन भी कराए हैं और वो और एसडीओ साहब जो है वो गंगा के जो अप स्ट्रीम है, जो ऊपर की साइड है, उधर भी जाके उन्होंने देखा है और वहाँ पाया गया है कि जो है अप स्ट्रीम साइड से भी जो है वो बॉडी आ रही हैं। और Buxar का जो है बॉडी जो है वो Buxar का नहीं है।
अब एबीपी की पत्रकार श्रवणी मिश्र ने अपने ट्विटर टाइमलाइन पर यह खबर डाली है, जिसमें वो कह रही हैं, वीडियो बिहार के Buxar का है, जहाँ इन दिनों घाटों और अधजले लाशों की ढेर लगी हुई है। लापरवाही की हदें पहले ही पार कर चुका प्रशासन अब घाट पर डोम राजाओं को हड़काकर शवों का डिस्पोजल कर रहा है। क्या कह रहे हैं ये, आइए आप खुद सुनिए।
लगता है कि नहीं?
अब सर डर लगता है, क्यों नहीं डर लगता है सर?
अरे डर ही से क्या होगा?
ज़िंदगी मौत पर हम लोग खड़ा है।
हम लोग डर के कहाँ गए?
अब नहीं तो कहते हैं कि घाट पर रहेगा तो डंडा मार के भगाएँगे, नहीं तो करो।
करो।
ये कोई ज़बरदस्ती है।
करना है।
अच्छा, ऐसे करते हैं।
जी सर, अभी भी कहते हैं कि अभी काम करो नहीं तो मार के भगाएँगे, दूसरा डोम के रखेंगे।
हाँ अभी ना कहे कि कल से नहीं मरने देंगे। तो फिर
अब हम ज़िंदगी अब मौत से लड़ रहे हैं सर, क्या करें हम अपना रोजी रोटी छोड़ दें?
अलग से इसके लिए मेहनताना मिलता है कि नहीं?
हमारा ज़िंदगी नहीं है। नहीं सर,
अलग।
कौन देता है?
कुछ नहीं मिलता है।
अभी सुबह से कितनी लाशें आप आप लोग डाल दिए?
अभी सुबह से पाँच से।
एक नहीं।
पत्रकार रंजीत रंजन की रिपोर्ट देखिए, जो यहाँ पर आपको मैं पढ़ के सुनाना चाहता हूँ। जहानाबाद की इस महिला मरीज को ना ऑक्सीजन मिला ना ही एंबुलेंस। एक अस्पताल से दूसरे अस्पताल के क्रम में ऑटो वाले ने रास्ते में हुई मौत के बाद शव को सड़क पर पटक दिया और भाग गया। मैं यह समझना चाहता हूँ कि क्या इन तस्वीरों के लिए किसी तरह की कोई जवाबदेही है मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की या वहाँ के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे की? किसकी जवाबदेही है बताइए ना। केंद्र में स्वास्थ्य मंत्री Harsh Vardhan की कोई जवाबदेही नहीं है। वो देश की जनता को यह बता रहे हैं कि डार्क चॉकलेट खाइए, देश के गरीब को कह रहे हैं डार्क चॉकलेट खाइए। ये न जाने किस हकीकत में तैर रहे हैं। और अब जो मैं आपको खबर बतलाने वाला हूँ दोस्तों, सिहरन पैदा करने वाला है। नोएडा में काम करने वाला एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर, उसकी मौत हो जाती है। उनकी पत्नी पटना के एक अस्पताल में जाती हैं और वहाँ पर उनकी पत्नी का आरोप है कि लापरवाही से उनके पति की मौत हो गई। मगर एक जो और आरोप वो लगा रही हैं वहाँ के कंपाउंडर और वहाँ के डॉक्टर पर, वो सिहरन पैदा करने वाला है कि इस मौके पर भी उनके साथ बदतमीजी हुई। यह उस महिला का आरोप है। आप सुनिए वो महिला क्या कह रही है। यह हालत पटना की है, यानी कि एक तरफ आप तकलीफ में हैं और दूसरी तरफ आपके साथ इस तरह की बदतमीजी की जाए। सुनिए वो क्या कह रही हैं।
यहाँ पे भी सर, यहाँ पे, अम, राजेश्वर में डॉक्टर अखिलेश गंदे गंदे इशारे कर रहा था मुझे सर। चलता था ना तो मुझसे सट के क्रॉस करता था सर। मैं इग्नोर कर देती थी कि मेरा हस्बैंड है यहाँ पे, वरना अगर बाहर होता चप्पल खोल के मैं मारती सर ऐसे इंसान को।
वहाँ पे मायागंज हॉस्पिटल।
हमसे कहा जाता है कि हम सकारात्मकता की कहानियाँ सुनाएँ, सकारात्मकता का जश्न मनाएँ, और यकीनन यह अपने आप में एक ऐसा मुद्दा है जो भारतीय जनता पार्टी के लिए जबरदस्त शर्मिंदगी का सबब बन रहा है। विपक्ष इस पर क्या कह रहा है, आपके सामने RahulGandhi का बयान। RahulGandhi कह रहे हैं कि नदियों में बहते अनगिनत शव, अस्पतालों में लाइनों मील तक, जीवन सुरक्षा का छीना हक, प्रधानमंत्री वो गुलाबी चश्मे उतारो जिससे सेंट्रल विस्टा के सिवा कुछ दिखता ही नहीं। सेंट्रल विस्टा यानी कि करीब बीस हजार करोड़ रुपए से प्रधानमंत्री NarendraModi किस तरह से काया पलट कर रहे हैं दिल्ली के एक हिस्से की, जहाँ पर उनके घर में करीब तेरह हजार करोड़ रुपए की लागत आ रही है। सबसे दुख की बात यह कि इसकी अनुमति मिली थी बारह अप्रैल को, जब देश में कोरोना की दूसरी लहर फिर से शुरू हुई थी। अब भी उनका घर बन रहा है। प्रधानमंत्री, हो सकता है कि कोरोना के बीचों बीच आपका नया घर बन रहा हो, हो सकता है कि आपके अंदर बहुत जबरदस्त सकारात्मकता की ऊर्जा हो, मगर देश के अंदर क्या उसी तरह की सकारात्मकता की ऊर्जा है? मुझे इस बात में बहुत जबरदस्त शक होता है। मुझे ऐसा नहीं लगता कि देश के अंदर इस वक्त वैसी सकारात्मकता की ऊर्जा है जैसा आपके अंदर होगी। और मैं जानता हूँ दोस्तों, इनके ब्रेन वॉश्ड भक्त कहते हैं कि अगर मोदी जी नहीं होते तो करोड़ों में लोग मारे जाते। मैं आपको यह बताना चाहता हूँ कि गुजरात के अंदर जो आप तस्वीरें देखते हैं, जहाँ शवों की लाइनें लगी हैं, जहाँ लोगों को इलाज नहीं मिल रहा है, UttarPradesh की जो आप तस्वीरें देखते हैं, मध्य प्रदेश की जो तस्वीरें आप देखते हैं, क्या आपको कहीं और दिखाई दे रहा है? और मैं आपको सिर्फ दो मिसालें देना चाहता हूँ। सबसे पहले आपके स्क्रीन पर सुप्रीम कोर्ट ने मुंबई के बीएमसी की तारीफ की। वहाँ जो इकबाल सिंह चहल हैं, बीएमसी के जो कमिश्नर हैं, जिस तरह से उन्होंने कोरोना को हैंडल किया उसकी तारीफ की। यह तारीफ कोई और नहीं, सुप्रीम कोर्ट कर रहा है। और यही नहीं, आपका अपना नीति आयोग वो भी बीएमसी की तारीफ कर रहा है। जबकि मुंबई में आप जानते हैं हालात कितने खराब हैं, वहाँ की सरकार सिर झुकाकर काम कर रही है, उसमें अहंकार नहीं है, वो मामलों को दबा नहीं रही है, वो अपने नागरिकों को धमका नहीं रही है। अगर अस्पताल ऑक्सीजन की कमी का रोना रोते हैं तो उन पर केसेस नहीं किए जाते हैं। आप इतनी तस्वीरें देखते हैं मुंबई से, जो तस्वीरें आपको दिखाई दे रही हैं अन्य राज्यों से, खासकर BJP शासित राज्यों से। हम दिल्ली की बात करते हैं, दिल्ली में भी हालात बहुत खराब हैं। यहाँ पर भी मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल पिछले एक साल से अपनी छवि चमकाने में लगे रहे, मगर दिल्ली का मामला कुछ और है दोस्तों। दिल्ली इस देश की राजधानी है और दिल्ली की सरकार गिड़गिड़ाती रही केंद्र सरकार के सामने कि आप हमें ऑक्सीजन दीजिए, ऑक्सीजन दीजिए, ऑक्सीजन दीजिए। दिल्ली कोई कोने का शहर नहीं है, यह आपकी राजधानी है।
और यहां पर भी वहां की सरकार गिड़गिड़ा रही थी आपको ऑक्सीजन देने के लिए। यह है आपकी लापरवाही। ये दो मिसालें भारतीय जनता पार्टी को एक्सपोज कर रही हैं, भक्तों की सोच को एक्सपोज कर रही है कि अगर प्रधानमंत्री नहीं होते, कोई और प्रधानमंत्री होता तो हालात और भी बदतर होते। आजाद भारत के इतिहास में ऐसी कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं हुई जो हकीकत से कोसों दूर रही। आपकी स्क्रीन पर यह है BJP के अध्यक्ष J. P. Nadda. वो कांग्रेस पर दोष मढ़ रहे हैं कोरोना के फैलाव को लेकर, प्रसार को लेकर। कह रहे हैं कि वो केरला के अंदर रैलीज कर रहे थे, चुनावी रैलीज कर रहे थे, और आप बंगाल के अंदर क्या कर रहे थे बताइए ना। बंगाल के अंदर आपने एक नहीं, दो नहीं, आठ चरणों में मतदान करवाया। चुनाव आयोग पर किसी और ने नहीं बल्कि मद्रास हाईकोर्ट ने उंगली उठाई थी कि आप पर खून का केस क्यों ना कर दिया जाए। दिल पर हाथ रख के बोलिए नड्डा साहब, आपको क्या लगता है कि आपकी मर्जी के बगैर चुनाव आयोग हिल सकता है? वो चाहते तो तमाम चुनाव तीन चरणों में खत्म हो सकते थे, मगर, मगर आपने आठ चरणों तक खींचा ताकि आप सत्ता में आ सके। पचहत्तर सीटों के लिए पूरे देश को आपने कोरोना में झोंक दिया और अब आप कांग्रेस को दोष मढ़ रहे हैं। आप ये बात कह कैसे सकते हैं? यकीनन राजनीतिक रैलीज एक वजह है, मगर राजनीतिक रैलीज में गर्व करने की बात कौन कर रहा था? मैं नहीं भूला हूं प्रधानमंत्री NarendraModi उस रैली में क्या बोल रहे थे कि मेरी नजर जहां तक जा रही है मैं वहां तक भीड़ देख रहा हूं। किसी एक रैली में, मैं आपको चुनौती देता हूं नड्डा साहब, किसी एक रैली में प्रधानमंत्री ने वहां आई भीड़ से कहा कि आप चेहरे पर मास्क पहनिए या आप लोगों ने मास्क क्यों नहीं लगाई हुई है? जब आप पर हमले शुरू हुए तब आपने भीड़ दिखानी बंद कर दी थी। आप भीड़ में सिर्फ उन लोगों को दिखा रहे थे जिनके चेहरे पर मास्क है। आप लोग नैरेटिव को इस तरह से बदलते हैं, आप लोग सोच पर इस तरह से काबू पाते हैं, आप जनता को हकीकत से इस तरह से दूर रखते हैं। मुझे अजीब लगता है जब J. P. Nadda साहब कांग्रेस पर ब्लेम कर रहे हैं या उन पर दोष मढ़ रहे हैं। और जाते जाते दोस्तों एक और तस्वीर दिखाना चाहता हूं। मैंने हर बार आपके सामने मुद्दा उठाया है कि किस तरह से कुंभ अगले साल भी हो सकता था। नतीजा यह है कि कुंभ के होने की वजह से उत्तराखंड में कोरोना के केसेस 1800 फीसदी बढ़ गए। अब मैं आपको एक तस्वीर दिखाना चाहता हूं बदायूं जिले की। वहां एक काजी की मौत होती है और ये देखिए भीड़ देखिए दोस्तों, आपकी स्क्रीन्स में ये भीड़ जा रही है, ये उनकी अंतिम यात्रा है और उसमें भीड़ देखिए। आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये रैली इस भीड़ के चलते इस इलाकों में, इस इलाके में कोरोना का किस तरह से विस्फोट होगा।
कल का यह वीडियो है दोस्तों मक्का मस्जिद का, और यहां देखिए किस तरह से भीड़ मौजूद है, बैठे हुए इनमें से कई लोगों ने मास्क नहीं पहने हुए हैं। धार्मिक मान्यताओं के चलते हम लोग इतना अंधा कैसे हो सकते हैं? बदायूं और हैदराबाद के मक्का मस्जिद की ये दो तस्वीरें, इसे आप धर्म के साथ जोड़ सकते हैं जैसे कुंभ को जोड़ा जा रहा है, मगर इसके पीछे जो लापरवाही की दास्तान है, क्या आप उससे खुद को जुदा कर सकते हैं? मेरी इस बात पर गौर जरूर कीजिएगा। न्यूज चक्र में बस इतना ही। AbhisarSharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।